दोस्तो नेचरल लेटेक्स के पिलो और नेचरल लेटेक्स के मैटरस इतने कोस्टली क्यों होते है इसका यही रीजन है कि 150 रबर ट्री में से जो एक दिन में सेप निकलता है यानि कि लिक्विड निकलता है एक दिन में 150 रबर ट्री में से उन में से दोस्तो ओनली एक पिलो बनता है तो इसके अंदर ज्यादा लेबर लगता है ज्यादा टाइम कंजूमिंग प्रोसेस है तो यही रीजन है कि यह नेच्रल लेटेक्स का पिलो ज्यादा कोस्टली होता है और दोस्तों लेटेक्स का जो पोधा है उसको आप एक बार लगाते हो तो शेवन यर्ज के तब गवेता